मेरे सभी व्यूअर फ्रेंड्स को दीपावली की, भैया दूज की हार्दिक शुभकामनाएँ। दिवाली बीत गई है दोस्तों, अब जो है हम आपको अपने terrace garden की सैर कराते हैं, दिखाते हैं अपडेट्स, क्या कैसी प्रोग्रेस चल रही है, कौन से प्लांट अच्छे ग्रो हो रहे हैं और कौन से प्लांट ख़राब हो रहे हैं। terrace garden का जो अपडेट है ये काफ़ी दिन से पेंडिंग पड़ा हुआ था, त्यौहार के चक्कर में थोड़ा सा लेट हो गया है। तो सबसे पहले दोस्तों बोगनविलिया तो खूब बढ़िया खिल रहे हैं, ये अभी जो है अच्छे से खिलेंगे, लेकिन जैसे जैसे ठंडक बढ़ने लग जाएगी इसकी फ्लावरिंग कम होती होती जाएगी, तो आपको जो है वाटरिंग भी रिड्यूस करनी होगी। इसमें जो है ये आपको जो पड़ा दिख रहा है ढेर सारा सूखी पत्ती, ये सब ये ये मत सोचिएगा गंदगी है, बल्कि इसे हमने जान के कलेक्ट करके डाल देते हैं, एज अ मल्चिंग के रूप में काम आता है और इससे जो है पानी थोड़ा हमें कम देना पड़ता है। धीरे धीरे ये डिकम्पोज हो जाएंगे। ये जो है ये बेबी टीयर्स लगी है। यहाँ रखे हुए हैं हमारे बुद्धा जी और बैठे हैं ये बगिया में रियो प्लांट की और कैलेडियम प्लांट के बीच में। अच्छा, ये जो लगा हुआ ऊपर ये मेरा सहजन का प्लांट है, जिसको कि अभी मैंने एक महीने पहले रिपोर्ट कर दिया था, वीडियो नहीं शेयर कर पाए थे। तो ये जो कैलेडियम है अब दोस्तों डोरमेंसी में जा रहा है, पानी देने के बाद भी पत्तियां जो हैं सूख रही हैं, पीली पड़ रही हैं। इंडिकेशन प्लांट दे रहा है कि अब पानी देना बंद कर दो और हमको जो है सोना है। तो बस अब ये कुछ दिन बाद सो जाएंगे, तो यहाँ से इनको हटा करके सब जो है दूसरे प्लांट्स लगेंगे। उधर की तरफ जो है वेजिटेबल्स ग्रो हो रही हैं, चलो बाद में ले जाएंगे वहाँ पर। और ये मेरे मिर्च के बीज और ये बीज हैं जो मेरे गेंदे के, सब एक ही प्लांटर में मैंने डाल दिए थे, बचे खुचे सीड्स, तो सब हो रहे हैं, अलग करना है। और ये भी मेरी जो फ्री की बगिया बन जाती है ना, ये जो प्लांट्स अपने आप ही ग्रो हो जाते हैं। कुछ दिन बाद जो है मैं इनको गमला दे देती हूँ। तो ये जो है कॉक्सकॉम है दोस्तों, बहुत प्यारे लगते हैं देखने में। और फिर जिनके सीड्स गिर जाएंगे तो फिर प्लांट बढ़ जाएंगे। ये सब मेरे जो है गुलदाउदी है। मैंने जो है कोई भी नर्सरी विजिट में अभी तक प्लांट नहीं ख़रीदा है, तब भी जो है मेरे terrace garden में बहुत फ्लावरिंग प्लांट्स लगे हैं। अधिकतर देखिए सब फ्री वाले प्लांट्स हैं। ये जो पिछली बार गुलदाउदी ना सेव करी थी वही लगी है। और ये जो है नींबू का पौधा है, जिसकी कि मैंने अभी कटाई छटाई करी थी, ग्रास देखिए इसमें भी फ्रूटिंग चालू हो गई है। ये छोटे छोटे बीज बीच में काफ़ी लगे हैं। अब की जो है मैं देख रही हूँ इस साइड ज़्यादा फ्रूटिंग हुई है, तो प्लांट में भी होता है, कभी इस डाली में ज़्यादा फ्रूटिंग होती है तो कभी किसी दूसरी ब्रांच में ज़्यादा होती है, ये होता है, आप भी चेक करना। तो मैं देख रही हूँ अब कि इस साइड काफ़ी फ्रूटिंग हुई है और दूसरी साइड नहीं हुई है।
और इस तरफ़ जो है ये बैगन लगे हुए हैं जिसमें कि फ्रूट्स बनना शुरू हो गए हैं और मिली बग एफिड्स वगैरह भी अटैक जारी रखे हुए हैं, जिनको कि मैं सिंपली हाथ से ही निकालती रहती हूँ। और ये टमाटर ही पकने लगे। टमाटर के पौधों की देखभाल पर हम ऑलरेडी कई वीडियोस बना चुके हैं, जिनका कि लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे तो आप देख सकते हो। कई व्यूअर फ्रेंड्स कह रहे थे कि फिर से वीडियो बनाइए तो देखिए मौका लगेगा तो जल्दी ही डालेंगे। ये सब मेरे जो है क्रिसेंथेमम की जो कटिंग्स ग्रो करी थी हमने, वो सब है। और अगेन ये बैगन हो रहा है और ये अपराजिता है पर्पल कलर वाला। तो इसके जो है सीड मैं इकट्ठा कर रही हूँ, सुखाने के बाद प्लांट को प्रून कर देंगे, काफ़ी बस थोड़ा ही सा रखेंगे। और यहाँ पर मैंने ये जो था थोड़ी सी ग्राफ्टिंग करी थी, कुछ सक्सेस हो गई, कुछ फ्लॉप हो गई है, ऐसे चल रहा है, बस चलता रहता है सब ऐसे ही। ये सब मेरे सकुलेंट्स हैं, दो साल तीन साल पुराने हैं, नए नहीं हैं। और ये जो है इन सब में काम करना है मुझे जेड वगैरह में। अभी ये डोरमेंसी में गए नहीं हैं, उसे जाने से पहले ही करेंगे। और यहाँ पर जो था जीजी प्लांट था, उसको मैंने पत्तियों से ग्रो किया करा था। तो ये देखिए पत्तियाँ पीली हो गई और नए नए जो प्लांट्स इसके बन गए हैं। बहुत स्लो ग्रो करता है दोस्तों, काफ़ी दिनों में नए प्लांट्स बनते हैं। बस ये है कि आप पत्तियाँ लगा के एक कोने में रख दो, जब ग्रो होना होगा होगा। देखते नहीं थे आए दिन। ये सब मेरा बॉन्जाई है, ये सब टोपियारी है, इन सब में काम करना मुझे बाकी है। और ये देखिए कितनी बड़ी सी ये है, इसको एक नया गमला देना है, अभी तो ऐसी ट्रे में लगा दिया है, बहुत सुंदर लगता है। अगेन जो है इधर ये अच्छा एक चीज़ आप भी देखना, जो वाइट कलर के कोई भी फ्लावर्स होते हैं तो वाइट कलर वाले में फूल बहुत ज़्यादा आते हैं। बैगन लगा है, ये रेड कलर का मेरा हिबिस्कस है जिसमें कि आज फूल नहीं खिला, कलियां हैं, कल खिलेंगी। और ये हर सिंगार भी फूल रहा है, गिरा ही पड़ा मिलता है मुझे। और ये पीछे जो है जारोल है वो डोरमेंसी में चला गया है। और ये फिर से एक्जोरा जो कि फ्लावरिंग कर रहा है अभी भी। और ये नींबू का प्लांट जो मैंने ग्राफ्टिंग करी थी। अच्छा देखिए ये सब में आपको ये दिखाई देगा, ये सब मेरे छत में जितने भी पत्ते इकट्ठा होते हैं मैं सबकी मल्चिंग कर देती हूँ। और ये नीचे अगेन जो है गुलदाउदी यानी क्रिसेंथेमम लगे हैं, सब में कलियाँ आ रही हैं इसमें। एक आध में छोड़ करके जो मैंने काफ़ी लेट कटिंग ग्रो करी थी उनको छोड़ के सब में आ रही है। ये सब जो है हल्दी लगी हुई है, हल्दी भी ये है जो है उसमें। अच्छा हल्दी में मैंने जो है अभी फिफ्टीन डेज़ पहले वर्मी कंपोस्ट डाला है, क्योंकि इस समय ज़रूर एक बार हल्दी में खाद दे दीजिए, क्योंकि हल्दी की जो वो होंगे राइजोम्स होंगे मैच्योर हो रहे होंगे, तो एक बार आखिरी बार आप इनको खाद दे दो, फिर जो है पूरी एनर्जी मिल जाएगी इनको। ये जो है टोपियारी बनी है, ये अगेन क्रिसेंथेमम, बहुत सारे क्रिसेंथेमम लगे, मेरे पास गमले ज़्यादा नहीं रह गए हैं, सब में क्रिसेंथेमम ही लग गए हैं। पीछे की साइड ले आए हैं, यहाँ पर भी कुछ परमानेंट प्लांट्स लगे हैं जो रफ एंड टफ टाइप के हैं।
ये जो है स्नेक प्लांट है, जो कि मैं कटिंग से ग्रो करती रहती हूँ, किसी ना किसी को मिल ही जाता है, ऐसे ही दे देती हूँ, गिफ्ट कर देती हूँ। यहाँ पर जो है ये लगा है यूफोरबिया मिली, एडीनियम्स रखे हुए हैं। और ये जो है एलामांडा है, ये अगेन यूफोरबिया मिली, ये कारस्तानी मेरी है जो कि आधी अधूरी पड़ी है। तो ये इस तरीके से देखिए पूरा आता है, पीछे का तरफ का है और फ्रंट में मेरी वो जो है टेरेस है, ये ऐसे है। अब दिवाली के बाद थोड़ा सा और काम करना है इसमें, बहुत सारे प्लांट्स, अच्छा कुछ प्लांट्स जो डोरमेंसी में चले गया जा रहे हैं, मैं इधर पीछे की साइड करती जाती हूँ उनको, क्योंकि यहाँ पर धूप तो आती है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ मिल जाती है काम। तो ये जो है एस्पेरेगस फर्न है, ये सब डोरमेंसी में चले गए हैं। इधर जो है ये फाइकस वगैरह है, ये सहजन है। तो बस ऐसे ही सब ग्रो हो रहे हैं, <laughs> सब पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं, चलते रहते। ये जो है पेंसिल कैक्टस है, ये भी डोरमेंसी में चला जाएगा, पानी बहुत कम कर दीजिएगा। अच्छा जो जो प्लांट्स डोरमेंसी में जा रहे हैं आपको पानी बहुत कम करना है। यहाँ पर सब कैक्टस वगैरह है, ये वाटर कैबेज है और ये ये जो एडीनियम है, इसमें देखिए पत्तियाँ बराबर से पीली हो ही रही हैं, तो तीन चार दिन में पानी डाल रहे हैं। यहाँ से जो था ये एडीनियम मेरा ख़राब हो गया था, तो मैंने सिंपली काट दिया था वहाँ से, और नई देखिए ग्रोथ चालू हो गई है। ये कितना प्यारा लग रहा है। इसकी इसकी मैंने ग्राफ्टिंग भी एक करी है, वो भी अभी दिखाएंगे आपको एक जगह, वो भी उसमें भी फ्लावर्स आने लगे हैं। पीछे वो प्लांट है, वो टंकी से नीचे से अपने आप ही निकल रहा है, उसको भी निकालना है। जब ये सब सफ़ा होगा तो उसको काट के हटा देंगे। ये कंपोस्टिंग के मटके रखे हुए हैं। एडीनियम्स के इधर काफ़ी सीड्स कलेक्ट कर लिए थे, तो जगह जगह मैंने ग्रो कर दिए हैं। और इधर ये है मेरा नाग चंपा, जिसमें कि फूल लगातार आ रहे हैं, दिखा नहीं पाते हैं आपको लेकिन फूल आ रहे हैं। पीछे वो प्लांट्स रखे हैं जिनको कि मुझे सेव करना था साल, मतलब नेक्स्ट सीज़न के लिए। यहाँ पर भी सब एक्स्ट्रा प्लांट्स रखे हैं, मतलब ये सब की मुझे ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब ग्रो होते हैं तो आदमी कहीं ना कहीं लगाए रहता है, वो सब चल रहे हैं। एक ये अलग वैरायटी का हिबिस्कस है, जिसको शायद बोलते हैं गणेश हिबिस्कस, ये डिफरेंट तरीके का है, ये कटिंग से ग्रो किया था। और ये सब मेरा गोभी मूली ये हो रहे हैं। ये भी ग्राफ्टिंग से मैंने लगाया था, अंजीर प्लांट, मदर प्लांट उधर वो है। और ये गन्ना मेरा, गन्ने पर जो है सेम की बेल लपट करके ऊपर जा रही है यहाँ पर। ये जो है मदर प्लांट है जो कि मैंने ख़रीदा था नर्सरी में, शायद टू हंड्रेड का था, याद नहीं है एग्जैक्टली। इधर जो था ये मैंने करी थी लेयरिंग करके करा था, ये ग्राफ्ट नहीं, उसको भी मैंने लेयरिंग करा था। और ये भी जो है लेयरिंग से सारे नींबू ग्रो करे हैं।
और किस देने हैं, अभी सब पड़े ही हैं मेरे पास। और ये जो है गोभियाँ काफ़ी सारी लगी हुई हैं। अच्छा ये देखिए मेथी है, इसमें एक चीज़ हम बताना चाहेंगे। देखिए मेथी का जो गमला है टेढ़ा है, इस साइड ज़्यादा है, तो इस साइड ज़्यादा बीज जर्मिनेट हो रहे हैं, पानी सारा इधर जाता है, इसमें भी यही प्रॉब्लम है, उस साइड ज़्यादा ग्रो हो रहा है, इस साइड के सूख रहे हैं, क्योंकि पानी जब देते हैं तो सारी ढाल उधर ही चली जाती है, पानी से सब बह जाता है वहाँ पर। और ये लगी है मिर्ची हमारी, ये ऐसी ही मिर्ची डाल दी थी, उसी का निकला है धनिया। एक वीडियो में आपके संग शेयर किया था हमने, पूरा वीडियो नहीं करा था लेकिन वही वाली है। ये सब पालक लगी हुई है, पालक जो है हार्वेस्ट भी अभी हम दो दिन पहले करे थे। और ये जो है वाइट वाला जो है मेरा अपराजिता, इसमें ये देखिए सूख रहे हैं, लेकिन मैंने बहुत कलेक्ट कर लिया, इसलिए अब मैं नहीं तोड़ रही हूँ, लगा छोड़ दिया है। यहाँ एलोवेरा लगा है, एलोवेरा इतना सारा क्यों लगा रखा है उस पर एक विशेष कारण है, जो कि जल्दी ही वीडियो बनाएंगे। ज़रा ये बिजली वाला तार जो गया है ये हट जाए यहाँ से। और ये मेरी सेम जिसको कि मैंने हार्वेस्ट कर चुकी थी, एक अभी जस्ट कुछ दिन पहले वीडियो शेयर किया था, अगेन ये हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो रही है। ये जो है ग्रो बैग में लगी है। ये नींबू का प्लांट जो आपको उस साइड से दिखाया था वही वाला है मेरा। ये इसके नीचे भी ये लगे हुए हैं मूली वगैरह, देखिए हार्वेस्टिंग को रेडी हो गई है, गोभी है। और यहाँ पर ये जो कैलेंडुला के सीड डाले थे वही हैं, बाद में कीड़ा भी लग गया था तो हटाया भी है। और ये सब एडीनियम वही है ना, बीज डालते रहते हैं, कुछ गिफ्ट कर देते हैं प्लांट्स, कुछ रखे रहते हैं। ये सब मिर्च अपने आप ही जो हो रही हैं वही सब है। कई सही नए पुराने सब बीज डाल देते हैं तो वही है। ये वाला जो था ग्राफ्टिंग करा हुआ दिखाया था, और ये वाला ख़रीदा है, पिंक वाला जो है ये मैंने पिछले फरवरी में ख़रीदा था नया प्लांट, बहुत बढ़िया चल रहा, बहुत अच्छे फूल आ रहे हैं। और भी ख़रीदे थे उसमें फूल नहीं आए, लेकिन इस वाले में आ गए हैं। ये देखिए इस तरीके की बगिया मेरी यहाँ से आती है। और ये जो गिलहरी महारानी है वो उधर से उधर करती रहती है। नीचे आम के पत्ते जलाए गए हैं, धुआं उसी से आ रहा है। दोस्तों प्लांट्स तो बहुत ग्रो करते रहते हैं, लेकिन वही है गमले नहीं मिल पाते हैं, तो ये सब एक में ही बड़े हो जाते हैं। ये गोभी का लगा हुआ है, इधर दिखाते हैं ये एडीनियम के सीड डाले थे, दो डिफरेंट डाले थे। एक ये वाला जो डबल पेटल का है इसका सीड पॉट रेडी कर लिया था, उसके बीज मैंने इधर की तरफ डाले थे एक साइड में, तो वो एक भी नहीं जर्मिनेट हुए हैं, जबकि जो ऑर्डिनरी वाला था इसके जो है ढेर सारे प्लांट्स बन गए हैं। हमने भी सोचा ग्रो होने दो, अब मैंने धीरे धीरे ग्राफ्टिंग सीख ही लिया है, तो मुझे कहीं से भी उसका अलग डिफरेंट कलर का कोई भी छोटी सी भी अगर डाली मिल जाती है तो मैं ला के ग्राफ्ट करके डिफरेंट कलर के भी बना लूँगी। ये मेरा रसभरी का प्लांट है, जो कि घर में जो रसभरी खाने को आती है उसी से ही मैंने उसको ग्रो करा था। काफ़ी सारे प्लांट्स ग्रो हो गए थे, कुछ तो मैंने गिफ्ट कर दिए थे, बस एक ही दो रखे हैं। तो दोस्तों ये तो मेरे terrace garden का पूरा अपडेट था, पूरी सैर थी। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।